Kashmir files का हिट होना इस बात का संकेत है कि इस देश का हिंदू अब जाग गया है, लेकिन यह तो अभी सिर्फ शुरुआत है। Kashmir Files के जरिए कश्मीरी पंडितों के नरसंहार का जो सच सामने आया है, ठीक वैसे ही कई और सच अभी सामने आना बाकी हैं। इस देश में एक नहीं, हिंदुओं के कई नरसंहार हुए हैं और इन सब की फाइल्स अभी सामने आना बाकी है। केरल के हिंदू नायरों के नरसंहार की Moplah files, direct action day पर मारे गए हिंदुओं की कलकत्ता फाइल्स, हिंदू महिलाओं के साथ हुए बलात्कार की नोआखली फाइल्स, Gandhi हत्याकांड के बाद हुए ब्राह्मणों के नरसंहार की चितपावन फाइल्स, राम जन्मभूमि आंदोलन के दौरान कार सेवकों पर हुई फायरिंग की अयोध्या फाइल्स, गुजरात में हिंदुओं से भरी ट्रेन में नृशंस अग्निकांड की गोधरा फाइल्स। खरी बात की इस खास सीरीज में हम एक एक करके ये सारी फाइल्स खोलेंगे। हमारा मकसद सिर्फ इतना है कि The Kashmir Files ने जो अलख जगाई है वो बुझना नहीं चाहिए। हमारी आने वाली पीढ़ियों को यह मालूम होना चाहिए कि सनातनियों की इस धरती पर सनातनियों पर ही खूनी अत्याचार हुए हैं। तो आज बात करते हैं Moplah Files की। अगर आपको लगता है कि इस्लामिक आतंकवाद 1990 के दशक में सबसे पहले कश्मीर में आया था तो आप गलत हैं और सपनों की दुनिया में जी रहे हैं। आज से 100 साल पहले ही भारत के केरल में इस्लामिक आतंकवाद की विधिवत शुरुआत हो गई थी। केरल के Moplah मुसलमानों ने हजारों हिंदुओं की बेदर्दी से हत्या की थी, हजारों हिंदू औरतों की अस्मत लूटी गई थी और हजारों हिंदुओं का तलवार की नोक पर धर्म परिवर्तन करवाया गया था। आज मैं आपको तथ्यों, तर्कों और सबूतों के साथ 1921 में हुए Moplah Files की पूरी खूनी दास्तां सुनाऊंगा, लेकिन उसके पहले इन Moplah मुसलमानों का डीएनए जानना बहुत जरूरी है। आप Moplah मुसलमानों को भारत का पहला आतंकवादी संगठन या इन्हें फुल टाइम जिहादी भी कह सकते हैं। ये बात मैं ऐसे ही नहीं कह रहा। जामिये, वामिये और सेकुलर मुझ पर उंगली उठाएं उसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह तथ्य मैंने ढूंढा है जाने माने वामपंथी इतिहासकार Sumit Sarkar की इस किताब जिसका नाम है आधुनिक भारत से, जो इस वक्त मेरे हाथ में है। सारे जामिये वामिये Sumit Sarkar की बात को पत्थर की लकीर मानते हैं। Sumit Sarkar ने अपनी इस किताब के पेज नंबर 68 पर लिखा है कि 1885 और अठारह सौ छियानवे में भी मोपलाओं ने विद्रोह किया था। इस विद्रोह में जेनमियों यानी हिंदू जमींदारों की संपत्ति लूटी गई और उनके मंदिरों को अपवित्र किया गया। ये काम मोपलाओं के छोटे-छोटे दल करते थे। इन मोपलाओं का कभी पुलिस से सामना होता था तो ये सामूहिक आत्महत्या कर लेते थे। इनका अटूट विश्वास था कि ऐसा करके वो शहीद होंगे और सीधे जन्नत जाएंगे। तो सुना आपने उस दौर के Moplah मुसलमानों और आज के मुस्लिम आतंकवादियों की सोच में कितनी समानता है। तो आइए अब मैं आपको बताता हूं कि केरल के मालाबार इलाके में इन जेहादी Moplah मुसलमानों ने 1921 में क्या-क्या किया था। यहां के Moplah मुसलमानों ने खिलाफत आंदोलन की आड़ में पहले तो पुलिस थानों को जलाया, पुलिस के हथियार लूटे, कुछ अंग्रेजों की हत्या की और फिर उनकी तलवारें निहत्थे हिंदुओं को काटने लगी। यहां कट्टर मुसलमानों ने करीब बीस हजार से ज्यादा हिंदुओं की हत्या कर दी, जबकि पचास हजार से ज्यादा हिंदुओं का जबरन धर्म परिवर्तन करवा दिया गया। इतना ही नहीं, हजारों हजार हिंदू औरतों की अस्मतें भी लूटी गईं। झूठे और मक्कार वामपंथी इतिहासकार हमेशा Moplah नरसंहार को Moplah विद्रोह का नाम देते हैं। उनके मुताबिक ये विद्रोह अंग्रेजों के खिलाफ किया गया था और इसमें कुछ हिंदू जमींदार भी मारे गए थे। असल में इन झूठे वामपंथियों को नीलांबुर की रानी का वो पत्र पढ़ना चाहिए जो उन्होंने भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड रीडिंग की पत्नी लेडी रीडिंग को लिखा था। नीलांबुर की रानी ने यह दर्दनाक पत्र मालाबार की सारी पीड़ित हिंदू महिलाओं की तरफ से लिखा था। यह पत्र आज भी एक ऐतिहासिक दस्तावेज है। इस पत्र में लिखा गया था कि हम मालाबार की हिंदू औरतें लेडी रीडिंग को यह पत्र इसलिए लिख रही हैं कि उन्हें पता चले कि हम पर किस तरह के अत्याचार किए गए हैं। मोपलाओं ने जो आतंक मचाया है उसकी वजह से पूरे इलाके के कुएं और तालाब हमारे अपने प्रिय लोगों की लाशों से अटे पड़े हैं। उनका गुनाह सिर्फ इतना था कि उन्होंने अपने पुरखों के धर्म यानी हिंदू धर्म को छोड़ने से इनकार कर दिया था। गर्भवती औरतों के पेट चीर दिए गए और उनकी लाशों के अंदर से शिशु झांक रहे थे। हमारे बच्चों, पतियों, भाइयों और पिताओं को हमारे सामने जिंदा जलाया गया। हमने जंगलों में छुपकर अपनी जान बचाई है। जब हमारे बच्चे रोने लगते थे तो हम उनका मुंह दबा देते थे ताकि कोई उनकी आवाज ना सुन ले। हमारी बहनों का जबरन धर्म परिवर्तन करवाकर उनकी Moplah कुलियों से शादी करवाई गई।
महान स्वतंत्रता सेनानी और पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष Annie Besant सबसे पहले हालात का जायजा लेने के लिए मालाबार इलाके पहुंची थी। उन्होंने सारा हाल देखने के बाद 29 नवंबर 1921 को जाने माने अखबार न्यू इंडिया में खिलाफत आंदोलन, Gandhi और अली बंधुओं की धज्जियां उड़ाते हुए लिखा था कि मिस्टर Gandhi को मालाबार ले जाना चाहिए ताकि वो खुद अपनी आंखों से देख सकें कि उनके और उनके प्यारे भाइयों मोहम्मद अली और शौकत अली के उपदेशों का कितना भयानक परिणाम निकला है। क्या मिस्टर Gandhi को उन हजारों औरतों से थोड़ी भी सहानुभूति है जिन्हें फटे हुए चीथड़े पहनकर अपने घरों को छोड़ना पड़ा? उनके सामने उनके पतियों, पिताओं और भाइयों को टुकड़ों में काटा गया। इससे घिनौना अपराध क्या हो सकता है कि एक सात महीने की गर्भवती महिला का पेट चीरकर उसके अजन्मे बच्चे को मार दिया जाए। एक छह महीने के बच्चे को उसकी मां से छीनकर उसे दो टुकड़ों में काट दिया गया। प्रतिष्ठित नायर घराने की एक महिला को उसके पति और भाइयों के सामने नंगा किया गया। जब उन्होंने ये देखकर शर्म से अपनी आंखें बंद कर ली तो तलवार की नोक पर उनकी आंखें खुलवाई गईं और फिर उनके सामने ही उस महिला के साथ बलात्कार किया गया। इंसानियत को शर्मिंदा करने वाले इस नरसंहार को अंजाम दिया था मोपलाओं के कट्टर जिहादी नेता Ali Musliyar और उसके साथी वरियम कुन्नन कुंजा हम्मद हाजी ने। हजारों हिंदुओं को कत्ल करने वाले इन हैवानों को केरल की कम्युनिस्ट सरकार स्वतंत्रता सेनानी मानती है। यही वजह है कि इनसे सीख लेकर आज भी केरल के कई मुस्लिम नौजवान दुनिया के सबसे खूंखार आतंकी संगठन आईएसआईएस में शामिल होते हैं और सीरिया से लेकर अफगानिस्तान के गुरुद्वारे तक जिहादी हमलों को अंजाम देते हैं। Moplah Files का पूरा सच क्या था, इस पर अब मैं एक ऐसे शख्स की बात का उल्लेख करना चाहूंगा जिसकी सच्चाई पर कोई सवाल नहीं उठा सकता, और उस शख्स का नाम है डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। उन्होंने अपनी मशहूर किताब पाकिस्तान और द पार्टीशन ऑफ इंडिया, जिसका हिंदी अनुवाद पाकिस्तान अथवा भारत का विभाजन इस वक्त मेरे हाथ में है, इस किताब के पेज नंबर 171 पर लिखा है कि Moplah विद्रोह का मकसद इस्लामिक राज्य की स्थापना करना था। जब मोपलाओं का इस इलाके में शासन हो गया तो उन्होंने Ali Musliyar की ताजपोशी कर दी। ब्रिटिश सरकार के खिलाफ तो विद्रोह समझ में आता है, लेकिन Moplah मुसलमानों ने हिंदुओं के साथ जो व्यवहार किया वो दिमाग खराब कर देने वाला है। हिंदुओं पर भयंकर अत्याचार किए गए, जैसे कत्लेआम, धर्म परिवर्तन, मंदिरों को तोड़ना और गर्भवती औरतों के पेट चीर देना। ये सिर्फ एक हिंदू मुस्लिम दंगा नहीं था, बल्कि प्लानिंग के साथ की गई एक हिंसा थी जिसमें अनगिनत हिंदू मारे गए और उनका धर्म परिवर्तन हुआ। तो सुना आपने डॉक्टर अंबेडकर के क्या विचार थे इस Moplah नरसंहार पर। वैसे इन विचारों को उन लोगों को भी सुनना चाहिए जो जय भीम जय मीम के नारे लगा रहे हैं। अगर फिर भी किसी को डॉक्टर अंबेडकर, Annie Besant, नीलांबुर की रानी की बातों पर यकीन नहीं है तो उनके लिए मैं टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट पेश करना चाहूंगा जो 7 सितंबर 1921 को छपी थी। Moplah नरसंहार के बारे में 100 साल पुरानी इस रिपोर्ट में लिखा है कि मोपलाओं ने उच्च हिंदू घराने की लड़कियों को नग्न करके उन्हें उनके परिवार वालों के सामने घुमाया। अपहृत की गई हिंदू लड़कियों का धर्म परिवर्तन करवाया गया। उसके बाद उन्हें Moplah महिलाओं की तरह कपड़े और जेवर पहनने को मजबूर किया गया। सम्मानित हिंदू पुरुषों का धर्म परिवर्तन हुआ, जिसमें कुछ मुसलियारों और थंगलों की उपस्थिति में उनका खतना करवाया गया। ये सब हिंदू मुस्लिम एकता के लिए शर्मनाक था, जिसके नारे खिलाफत आंदोलन में सुनाई देते थे। बड़ी तादाद में हिंदुओं को सड़कों पर इसलिए नंगा घुमाया गया ताकि उनके अंदर का आत्मसम्मान हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए। हैरानी की बात है कि इन अत्याचारों पर Moplah महिलाओं ने भी अपने पतियों को कुछ नहीं बोला। Moplah नरसंहार की दास्तानें ऐसी थीं कि इन्हें सुनकर किसी हैवान का भी दिल पिघल जाता, लेकिन महात्मा कहे जाने वाले Gandhi पर इसका वैसा असर नहीं पड़ा जैसा कि पड़ना चाहिए था। Gandhi के दिमाग में हिंदू मुस्लिम एकता का ऐसा फितूर सवार था कि उन्हें मुसलमानों की कोई गलती दिखती ही नहीं थी। ये बात मैं नहीं कह रहा, बल्कि ये विचार हैं डॉक्टर अंबेडकर के, जो उन्होंने अपनी इस किताब के पेज नंबर 165 पर लिखे हैं। डॉक्टर अंबेडकर लिखते हैं कि Gandhi जी हिंदू मुस्लिम एकता के बारे में इतने ज्यादा सनकी हो चुके थे कि उन्होंने उन खिलाफतवादियों की हरकतों को अनदेखा कर दिया जो Moplah मुसलमानों को उनके कारनामों पर बधाई दे रहे थे। मोपलाओं के बारे में Gandhi जी ने कहा कि Moplah अल्लाह से डरने वाले बहादुर लोग हैं, वो उस बात के लिए लड़ रहे हैं जो वो धर्म समझते हैं और उसी तरीके से लड़ रहे हैं जिसे वो धार्मिक समझते हैं। तो सुना आपने, हिंदुओं के नरसंहार को महात्मा Gandhi मोपलाओं की नजर में धार्मिक कार्य मानते थे। यहां तक कि Moplah मुसलमानों के सारे खूनी, विभत्स और पैशाचिक तरीके Gandhi जी को धार्मिक लग रहे थे। सोचिए, जब Gandhi मोपलाओं के साथ खड़े थे तो देश के बाकी मुसलमानों से क्या उम्मीद रखी जा सकती है। उस दौर में मुसलमानों के बहुत बड़े नेता हसरत मोहानी भी इन्हीं में से एक थे। कांग्रेस के अहमदाबाद अधिवेशन में जब Moplah अत्याचारों के खिलाफ प्रस्ताव लाया गया तो इसका विरोध करते हुए जनाब हसरत मोहानी ने कहा कि Moplah का इलाका दारुल अमन यानी शांति का देश नहीं रह गया था, वो दारुल हरब जहां गैर मुस्लिमों का राज हो में तब्दील हो गया था। Moplah मुसलमानों को शक था कि हिंदू अंग्रेजों से मिले हुए हैं। Moplah मुसलमानों ने यह ठीक किया कि हिंदुओं के सामने कुरान का कलमा पढ़ने या फिर तलवार से कट जाने का विकल्प रखा। इस तरह वहां के हिंदू अगर अपनी जान बचाने के लिए मुसलमान बन गए तो ये अपनी इच्छा से किया गया धर्मांतरण है, इसे जबरन धर्म परिवर्तन नहीं कहा जा सकता। तो सुना आपने जनाब हसरत मोहानी ने किस तरह से तलवार की नोक पर मुस्लिम बनाए जाने को सही ठहराया था। अब जरा मोहानी साहब का परिचय भी सुन लीजिए। हसरत मोहानी कांग्रेस के नेता तो थे ही है, वो पाकिस्तान बनाने वाली मुस्लिम लीग के अध्यक्ष भी थे। अगर आपको लगता है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद वो पाकिस्तान चले गए होंगे तो आप गलत हैं। मोहानी साहब मरते दम तक भारत में ही रहे और देश का संविधान बनाने वाली संविधान सभा के महान सदस्य भी रहे। एक मजेदार जानकारी और है, एक सुपरहिट गजल आपने सुनी होगी, चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद है। इन्हीं हसरत मोहानी साहब ने इस गजल को लिखा है, जिसे बाद में गुलाम अली ने फिल्म निकाह में गाया था। खैर, अब हम एक बार फिर बात करते हैं Annie Besant की, जो एक बेहद धर्मनिरपेक्ष महिला थी और उन्हें भारत के हर नागरिक से बेहद प्यार था। लेकिन Moplah नरसंहार के बाद उनकी इस्लाम के बारे में पूरी सोच बदल गई, जिसका जिक्र वो अपनी मशहूर किताब the future of Indian politics के पेज नंबर 303 पर करती हैं। वो लिखती हैं कि हमें मालाबार में सीख मिल चुकी है कि इस्लामी शासन का क्या अर्थ होता है। अब हम भारत में खिलाफत राज्य का एक और नमूना नहीं देख सकते। हैरानी की बात है कि Moplah के मुसलमानों के लिए मालाबार से बाहर रहने वाले मुसलमानों ने भी सहानुभूति रखी। इनको बचाने के लिए बाकी के मुसलमानों ने और मिस्टर Gandhi ने यही सफाई दी कि Moplah मुसलमानों ने वही किया जिसकी शिक्षा उनके धर्म में उन्हें दी जाती है। Annie Besant आगे लिखती हैं कि सभ्य समाज में ऐसे लोगों के लिए कोई जगह नहीं है जो ये मानते हैं कि उनका धर्म उन्हें उन लोगों की हत्या करने की इजाजत देता है जो अपना धर्म परिवर्तन करने से इनकार कर देते हैं। ऐसे मध्ययुगीन विचार रखने वालों को या तो शिक्षित करना चाहिए या फिर उन्हें उन देशों में भेज देना चाहिए जहां इस तरह के विचारों को मान्यता मिली हुई है। तो सुना आपने महान विचारक Annie Besant के इन विचारों को, और कितने प्रासंगिक हैं ये आज विचार। खैर, खिलाफत आंदोलन की नाकामी का बदला हिंदुओं से सिर्फ Moplah इलाके में ही नहीं लिया गया, बल्कि पंजाब, यूपी, बिहार और बंगाल में भी हिंदू विरोधी दंगे उस दौर में हुए। इसलिए हमारी नई पीढ़ी के लिए इस Moplah Files की हकीकत जानना बेहद जरूरी है। फिलहाल khari baat के इस एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में मैं आपको सुनाऊंगा 16 अगस्त 1946 को हुए डायरेक्ट एक्शन डे यानी कलकत्ता फाइल्स की सच्ची कहानी। आप चाहें तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे फेसबुक पेज Prakhar Shri 78 को लाइक कर सकते हैं और अगर ट्विटर पर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा ट्विटर हैंडल है Prakhar Shri 78। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।